हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आप ही के चैनल Traders Zone में। आज हम बात करेंगे trident लिमिटेड के बारे में। trident को लेकर कई लोग काफ़ी फ्रस्ट्रेटेड है क्योंकि कई महीनों से ये एक ही रेंज में चल रहा है। लेकिन फ्रेंड्स, आप इसे बेचने की गलती बिल्कुल भी मत करना। किस लिए मैं कह रहा हूँ वो भी हम आगे वीडियो में देखेंगे। और इसके रिलेटेड एक अपडेटेड न्यूज़ निकल कर आई है, वो भी हम आगे वीडियो में कवर करेंगे फ्रेंड्स। और हम आगे जानेंगे इसके लेवल और टारगेट क्या हो सकते हैं। चलिए सबसे पहले तो हम इसका परफॉर्मेंस देख लेते हैं। इसने क्लोजिंग दी है फिफ्टी फोर रुपीज़ टेन पैसे पर। अगर हम परसेंटेज में देखें तो zero point zero nine three percent की आ, हल्की सी तेज़ी दिखाया है trident ने, जो कि ना के बराबर है। आपने नोटिस भी किया है आज मार्केट में गिरावट थी और उसका सीधा सीधा असर आपको trident पर भी देखने को मिला है फ्रेंड्स। ये ओपन हुआ था फिफ्टी फोर रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे पर, ये हाई लगाया फिफ्टी फोर रुपीज़ फोर्टी फाइव पैसे और लो लगाया फिफ्टी थ्री रुपीज़ फिफ्टी पैसे। स्टार्ट ऑफ द डे इसमें एक गिरावट देखने को मिली, लेकिन एंड ऑफ द डे आप देख सकते हैं यहाँ रिकवर हो चुका था। चलिए नेक्स्ट हम वॉल्यूम एनालिसिस भी कर लेते हैं। आज का वॉल्यूम कैसा था यहाँ आप देख सकते हैं। वन मंथ का एवरेज है सिक्सटी वन लैक्स और वन वीक का एवरेज है फोर्टी एट लैक्स और लास्ट ट्रेडिंग सेशन में फोर्टी सेवन लैक्स का वॉल्यूम था और आज फोर्टी सिक्स लैक्स का। आज देख, देख सकते हैं आप लगातार वॉल्यूम में बढ़त देखने को मिल रही है, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है। इस समय trident A S M list के लेवल फोर में है फ्रेंड्स। जल्द से जल्द ये ए एस एम लिस्ट के बाहर हो जाएगा। अगर ये ऐसा हो जाएगा तो आ, ये इंट्राडे Traders भी इसमें इन्वॉल्व होंगे और इससे आपको आ, प्राइस में स्पेकुलेशन देखने को मिल सकता है। तो इस समय अभी ए एस एम लिस्ट में है, जिसकी वजह से आपको एक अच्छा मूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। चलिए नेक्स्ट हम शेयर होल्डर पैटर्न भी देख लेते हैं। अगर हम शेयर होल्डर पैटर्न देखें तो यहाँ पे आप देख सकते हैं टोटल प्रमोटर की होल्डिंग है seventy two point nine four percent और म्यूचुअल फंड के पास है zero point zero two percent और अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है ज़ीरो परसेंट और फॉरेन इंस्टीट्यूशन के पास है two point four eight percent और रिटेल एंड अदर्स यानी कि हम जैसे और आप जैसे रिटेल इन्वेस्टर्स के पास है लगभग twenty four point five six percent. यहाँ आप देख सकते हैं seventy two point nine four percent यानी कि सेवेंटी थ्री परसेंट प्रमोटर्स के पास है, जो कि इंडिकेट करता है कि फंडामेंटली ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग कंपनी है। लगातार ये कुछ ना कुछ नया लेकर आ रहे हैं फ्रेंड्स। रिसेंटली आपने देखा ही है इन्होंने डिटर्जेंट में भी अपना सिक्का जमा लिया है। चलिए हम पिछले क्वार्टर भी देख लेते हैं। सितंबर के क्वार्टर में प्रमोटर की होल्डिंग थी seventy three point ज़ीरो टू परसेंट, जबकि जुलाई में थी seventy three point zero two percent. यहाँ पर F I S one point six percent दिखा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है सितंबर के महीने में, और जबकि दिसंबर के महीने में और ज़्यादा बढ़ाई है एफ I S ने। ठीक है, तो ओवरऑल देखा जाए तो एफ I S ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई है और प्रमोटर ने पिछले क्वार्टर में हल्की सी अपनी होल्डिंग घटाई है। अगर हम इसका पॉजिटिव और नेगेटिव साइड देखें तो यहाँ आप देख सकते हैं नेगेटिव साइड में ए एस एम लिस्ट में है अभी, और पॉजिटिव साइड अब आप देखें तो यहाँ पे राइट टाइम है इन्वेस्ट करने के लिए, और ये कंपनी लगातार अपने शेयर होल्डर्स को डिविडेंड देती हुई आ रही है। तो ओवरऑल देखा जाए तो फ्रेंड्स ये एफडी के मुकाबले बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है अपने शेयर होल्डर्स को। और जैसे कि आपको पता ही है फ्रेंड्स, trident ने अपना ट्रेडिंग विंडो बंद कर दिया है क्योंकि बहुत ही जल्द ये अपना क्वार्टरली रिजल्ट अनाउंस करने वाले हैं। तो देखना होगा किस तरह का रिजल्ट अनाउंस करेंगे, क्या ये क्वार्टर में डिविडेंड देंगे, अगर डिविडेंड देंगे तो कितना परसेंटेज देंगे, ये हम आगे अपने चैनल पर पोस्ट करते रहेंगे फ्रेंड्स, जिसके लिए आपको हमारा चैनल सब्सक्राइब करना होगा। यहाँ आप देख सकते हैं बाइंग टारगेट दिया है मोतीलाल ओसवाल ने सेवेंटी थ्री रुपीज़ का, और ये एक बहुत बड़ी रेटिंग एजेंसी है मोतीलाल ओसवाल, इसने सेवेंटी थ्री रुपीज़ का टारगेट दिया है फ्रेंड्स, जो कि बहुत ऊपर की तरफ है। अगर हम परसेंटेज में कैलकुलेट करेंगे तो लगभग 25 to 30 percent upside move दिखाता है फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट हम चार्ट पर भी डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है फिफ्टी फोर रुपीज़ यानी कि फिफ्टी फाइव रुपीज़ पर एक स्ट्रॉन्ग रेसिस्टेंस है जिसे ब्रेक नहीं कर पाया था trident. इसके बाद एक हल्का सा रिवर्सल देखने को दिखा है फ्रेंड्स। और आपको बता दूँ यहाँ पे नाइन डेज़ का मूविंग एवरेज है जिसके ऊपर है, जो कि इंडिकेट करता है trident अभी भी पॉजिटिव है। और अगर ये पॉजिटिवली पॉजिटिवली ऊपर की तरफ जाता है तो पहला रेसिस्टेंस रहेगा यहाँ पर आप देख सकते हैं फिफ्टी सेवन रुपीज़, और सेकंड रेसिस्टेंस रहेगा सिक्सटी रुपीज़। और ये अगर और ऊपर की तरफ जाता है तो आपको ये सिक्सटी फोर रुपीज़ का टारगेट भी दिखाता हुआ दिख सकता है। इस समय सभी को दो चीज़ों का इंतज़ार है, एक तो है एएसएम लिस्ट के बाहर होना चाहिए trident बहुत ही जल्द, और दूसरा रहेगा उसका क्वार्टरली रिजल्ट। अगर क्वार्टरली रिजल्ट में एक अच्छा प्रॉफिट पोस्ट करेगा trident तो आप इमेजिन भी नहीं कर सकते, सिर्फ कुछ ही दिन में ये सेवेंटी रुपीज़ का टारगेट भी अचीव करता हुआ दिख सकता है। जो शॉर्ट टर्म के लिए निवेश करना चाह रहे हैं मैं उन्हें सजेस्ट करूंगा ये एक अच्छा लेवल है, यहाँ पर आप फ्रेश बाइंग कर सकते हैं और अराउंड सिक्सटी रुपीज़ के पास आप एग्जिट हो सकते हैं। और जो लॉन्ग टर्म के लिए निवेश करके बैठे हुए हैं उन्हें मैं सजेस्ट करूंगा इसे होल्ड करके चलिए, आपको जल्द से जल्द सेवेंटी टू एटी रुपीज़ का टारगेट भी देखने को मिल सकता है।
और आपको एक चीज़ ध्यान में रखनी होगी फ्रेंड्स, ये फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी है और 75 परसेंट अप्रॉक्सीमेटली 75 परसेंट की होल्डिंग प्रमोटर के पास है, जो कि एक पॉजिटिव इंडिकेशन है फ्रेंड्स। तो आप इसमें लॉन्ग टर्म के लिए सोचिएगा, इसमें निवेश करके रहिएगा। इसी के साथ मैं अपना वीडियो समाप्त करता हूँ। फ्रेंड्स, ये तो मेरे व्यूज़ थे। कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से एडवाइस लेकर इन्वेस्ट कीजिए। अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा तो इसे लाइक कर कर इनकरेज करिए और अपने दोस्तों के साथ भी शेयर करिए। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से लाल कलर का सब्सक्राइब बटन दबा दीजिए और उसके बाद जो जो बेल की घंटी है वो भी दबा दीजिए ताकि आपको इसी तरह की अपडेटेड न्यूज़ सबसे पहले मिले।